नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों आज यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग बताने जा रहे हैं कि UPSSSC PET के कौन से टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपके लगातार 2 सालों से आ रहे हैं। आपको पता है 2021 और 2022 में 6 शिफ्ट में पेपर हो चुका है। कितने शिफ्ट में? 6 शिफ्ट में पेपर हो चुका है। अब जैसे कि ज्योग्राफी 5 अंकों की है, लेकिन उन 5 अंकों में आपको क्या चीज़ ज़्यादा पढ़नी है समझ में नहीं आ रही है, उसी के लिए इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक ज़रूर सुनिएगा। और उसके पहले आपसे बताना चाहूँगी कि मैंने आपसे कई बार कहा है आप प्रीवियस ईयर साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट लगाते चलो। तो प्रीवियस ईयर और प्रैक्टिस सेट दोनों के लिए ये बुक है ओसवाल पब्लिकेशन की। इसका लिंक आपको खरीदने का Description में मिल जाएगा, प्लस पिन भी कर दूंगी, तो आप इस बुक को जरूर ले लेना। इसमें प्रीवियस ईयर जो है वो सारे दिए हुए हैं, प्रैक्टिस सेट जो दिए हुए हैं बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि आपके UPSSSC PET की परीक्षा में पूछे जाते हैं प्रश्न। ठीक है, तो जरूर लगा लेना, बहुत फायदा होगा। अब हम बात कर लेते हैं टॉपिक्स की, क्या क्या पढ़ना है। देखो मैंने पहले भी कहा है, स्ट्रैटेजी ऐसी फॉलो करो, 10 अंकों वाले पूरे हो जाएं उसके बाद छोटे अंकों पे आओ। छोटे अंकों वाले में भी जो चीज़ें हैं वो मैं कराती चल रही हूँ आपको। थोड़ा सा ज़रूर इस समय डिले है, थोड़ा सा मेरा चैनल ज़रूर थोड़ा सा वो कर रहा है, लेकिन कुछ बड़ा करने वाली हूँ और सिर्फ आपके लिए वो करने जा रही हूँ। तो उस बड़े के चक्कर में थोड़ा टाइम वहाँ लग जा रहा है मेरा इस समय, क्योंकि थोड़ी सी बड़ी चीज़ है। बड़ी चीज़ क्या है, मैं थोड़ा सा एक्चुअली डिजिटल बोर्ड लेने की प्लानिंग कर रही हूँ। अभी अभी ले नहीं लिया है बट प्लानिंग कर रही हूँ, सिर्फ इसीलिए। ऐसे क्या है, क्लासेस रेगुलर नहीं हो पाती, छोटी छोटी क्लासेस में बहुत ज़्यादा काम भी पड़ जाता है और आपको क्लियर भी नहीं होती हैं। दूसरी चीज़, मैं इतनी मेहनत की वीडियो बनाती हूँ, आप लोग उसको देखते भी नहीं हो, क्लिक करके छोड़ देते हो। तो कम से कम वीडियो देखा करो, अच्छी लगे तो उसे लाइक भी करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करो। ठीक है, यहाँ यूट्यूब पे आपको सारी चीज़ें फ्री मिल रही हैं। अब देखो क्या पढ़ना है, आपसे पहले सुन लेते हैं करंट अफेयर्स। तो देखो जितने लोगों ने मुझसे पीडीएफ ले रखी है, मैं पीडीएफ भी दे रही हूँ। पीडीएफ आपकी हालांकि पेड है, लेकिन एक बहुत नॉमिनल सा प्राइस है इसका पीडीएफ का, तो आप उसको ले सकते हो। पीडीएफ लेना अगर किसी को तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो 8957215956। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके पता कर सकते हो पीडीएफ कैसी है, क्या है, कितना प्राइस है। अब देखो मैंने पीडीएफ में आपको करंट अफेयर्स पूरी दे दी है, जनवरी से लेकर कहाँ तक की, अगस्त तक की, सितंबर तक की दे दी है, नहीं अगस्त तक की दी है, सितंबर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जनवरी से अगस्त तक की दे दी है। ठीक है, सितंबर वाली दे दूंगी, प्लस थोड़ा सा अगर और लगेगा मुझे तो 10 दिन अक्टूबर का भी दे दूंगी। तो ये 10 नंबर समझ लो आपके हो चुके हैं। जनरल अवेयरनेस की अगर बात करूं तो 10 अंकों में जो इंपॉर्टेंट डेटा क्या आता है, हमेशा पड़ोसी देश पूछे जाते हैं। पड़ोसी देश का ऐसा क्या है कि इसको क्या कहा जाता है, या फिर आपसे पूछा जाता है आपके पड़ोस में कौन सा द्वीप समूह है, श्रीलंका है, म्यांमार है, ढेर सारे दे देंगे। तो ये हमने पढ़ लिया। हमने राजधानियां पढ़ ली, यूट्यूब पर ये सब पढ़ा हुआ है। यूट्यूब पर भी क्या पढ़ा दिया आपको, राजधानियां सारी, और राजधानियां पिछली बार बहुत आई थी, इसलिए राजधानियां उनकी मुद्राएं जरूर पढ़ के जाना, फिर आएंगी इस बार। फिर बुक्स एंड ऑथर की अगर बात करें ना दोस्तों, तो बिल्कुल अनइम्पॉर्टेंट कोई बुक नहीं आ रही है। हिंदू स्वराज आई थी, my experiment with truth आई थी, मतलब वही चीजें आई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत फेमस बुक है, पंचतंत्र की बुक, बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स आई हैं, कोई आपकी ऐसी बुक नहीं है जो एकदम फर्जी हो। खेल पुरस्कार जैसे अर्जुन पुरस्कार आपका है, द्रोण पुरस्कार है, या फिर आपको हर देश का राष्ट्रीय खेल भी पता होना चाहिए कि यहाँ का क्या राष्ट्रीय खेल है। पिछली बार ऐसा क्वेश्चन कहीं आया था कि वॉलीबॉल कहाँ का राष्ट्रीय खेल है, यूएसए का कौन सा राष्ट्रीय खेल है, तो आपको कंट्रीज के राष्ट्रीय खेल भी पता होने चाहिए। और दिवस आपसे हमेशा पूछा जा रहा है कि इंटरनेशनल लेबर डे कौन सा है, क्या है, तो आपको ये इतना कंटेंट जरूर कर लेना है बहुत अच्छे से, ठीक है। इतना कर लोगे तो 8 नंबर तो पक्के हैं, इतना अगर पढ़ लिया, हाँ इतने टॉपिक पढ़ लिए तो 8 नंबर आराम से आ जाएंगे, कहीं नहीं जाएगा कुछ भी। अब देख लो करंट अफेयर्स बता ही दिया मैंने, 10 अंकों का है। मैं आपको यूट्यूब पे भी कराऊंगी, ऐसा नहीं नहीं कराऊंगी। अगस्त और जुलाई का हम लोग कर चुके हैं, बाकी भी मैं आपको जल्द ही देने वाली हूँ। थोड़ा सा बताया ना, आप ही लोगों के चक्कर में कहीं बिजी हूँ, इन्वॉल्व हूँ, वो अगर अच्छा हो जाएगा फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, बहुत मजे वाली क्लास होने वाली है। अब हम बात कर लेते हैं, ये हो गया 20 नंबर यहाँ से। इधर अगर देख लो सबसे आज जो कंफ्यूजन है, जीएस है 30 अंकों की, समझ में किसी को नहीं आ रहा क्या पढ़ना है। तो मैंने देखो चैनल पे प्लेलिस्ट बना रखी है, प्लीज एक बार जाकर उस प्लेलिस्ट को जरूर देख लेना, बहुत अच्छी प्लेलिस्ट बनाई हुई है। थोड़ा सा हो सकता है व्हाइट बोर्ड की वजह से उतना प्रॉपर ना दिख रहा हो, लेकिन कोशिश करना उसको लैंडस्केप मोड में देखने की और बातों को ध्यान से सुनते हुए चलना, सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। कहानी की तरह बताया एकदम, 2 बार सुन लोगे तो मुझे लगता है हिस्ट्री टिप्स पे आ जाएगी तुरंत। देखो इसमें 10 नंबर में देखो, अगर दोस्तों देखोगे तो 6 से 7 नंबर आपका मॉडर्न हिस्ट्री का है और वही हमेशा आ भी रहा है। मॉडर्न हिस्ट्री यानी कि 5 नंबर तो आपको पता होगा कि आज गांधी जी के आने के बाद का समय है। कुछ आपका पोर्शन जो है ऊपर वाले जो आपका 2 दिया हुआ है ना, 2 में डिवाइड है प्राचीन में भी, तो प्राचीन में भी आपने देखा होगा जो क्या कहते हैं आपका 1857 का विद्रोह हुआ था, कुछ कुछ लॉर्ड गवर्नर जनरल के बारे में बातें, कुछ आपके आंदोलन, तो वो सब चीजें किसमें आ जाती हैं, आधुनिक में आ जाती हैं। तो वो आपका पेपर का वेटेज ज्यादा है, 6 से 7 है। 3 से 4 में जो है वो आपका इंपॉर्टेंट चीजें जैसे कि बाणभट्ट किसके दरबार में थे, उनकी कौन सी कविता थी, या फिर अशोक का जो कलिंग का स्तंभ पूछ लिया गया, तो वो इंपॉर्टेंट चीजें, और ये सब मैंने आपको पीडीएफ में दे रखी है, ठीक है। अब आगे देख लो पॉलिटी की बात कर लें तो पॉलिटी देखो 5 नंबर के लिए परेशान मत हो, मैं आपको उसकी भी क्लासेस चला रही हूँ, 2 वीडियो ऑलरेडी दे दी जा चुकी है आपको, आगे भी और दे दूंगी, तो पॉलिटी का पोर्शन खत्म हो जाएगा। प्लस देखो परेशान मत होना, ये सारी चीजों का हम लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट, और जितना मैं आपको प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन कराती चलूंगी ना, उससे बाहर कुछ नहीं होना होगा, ठीक है। ये प्रैक्टिस सेट हम लोग करेंगे पॉलिटी के, हिस्ट्री के, सबके। साइंस की बात अगर कर लो तो साइंस भी 5 अंकों की आती है। इसमें क्या पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है आपसे ग्रीन हाउस गैस इसमें से कौन सी है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, या आपसे इसे पूछा जा रहा है नॉन स्टिक पैन के ऊपर कोटिंग किस चीज की होती है। तो ये सब देखो अभी एक वीडियो बना के भी दी थी आपको, छोटी सी वीडियो देती हूँ मैं, देखो हमेशा वीडियो में देखोगे तो बहुत बड़ी नहीं बनाती हूँ, जो देती हूँ एकदम इंपॉर्टेंट, एकदम वन लाइनर होता है, उसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं होती जो आपको लगे कि अच्छा नहीं ये तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, सब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो देखो यहाँ पे क्या है, साइंस में यूनिट यूनिट यानी कि हीट की, प्रेशर की, टेम्परेचर की, इन सब की यूनिट पता होनी चाहिए। ये सब क्वेश्चन आपके समय आ रहे हैं इसमें, ठीक है। आगे देख लो इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स भी 5 नंबर का बात करो तो छोटी सी एक वीडियो इसकी भी देखो, 27 से 28 मिनट की एक वीडियो डाली हुई है मैंने, जाके उसको चैनल पे देख सकते हो। प्लस सारे क्वेश्चन फिर हम लोग किससे करने वाले हैं, प्रैक्टिस सेट से। प्रैक्टिस सेट जब एक बार कर लोगे ना, उनसे बाहर कुछ नहीं आने वाला है, बस इतना ही आपको करना है। लेकिन थोड़ा सा मुझे टाइम दो, 24 से आप लोग हाँ पूछ रहे हो मुझसे प्रैक्टिस सेट के लिए, 24 सितंबर से, कब से, 24 सितंबर से आपकी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। 24 सितंबर से आपके सारी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो जाएंगे। उसके पहले मैं ये कोशिश कर रही हूँ कि जितनी चीज़ों की थ्योरी मुझे समझानी है वो मैं आपको अभी समझा दूँ। इसीलिए पॉलिटी, इंग्लिश और जो आपका एक दो और चीज़ है वो सब मैं आपको अभी दे दूँ, जिससे कि बाद में हम लोग खाली प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है। चलो इकोनॉमिक्स हो गया आपका, मैंने बता दिया। ज्योग्राफी में देखो सबसे कंफ्यूज हो आप लोग, तो ज्योग्राफी के 5 नंबर में क्या आ रहा है इस समय, शिखर, सबसे ऊंची चोटी कहाँ पे है, या फिर पूछा जा रहा है आपको अनाईमुडी किस तरफ, किस की सबसे ऊंची चोटी है, या फिर आपसे पूछा जा रहा है माउंट आबू कहाँ पर है। तो ये शिखर वाले क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं। दूसरा टॉपिक बहुत फेवरेट बन गया है बांध। ये वाला बांध कहाँ पर है, नागार्जुन बांध कहाँ पर है, भाखड़ा नंगल कहाँ पर है। तो आपको ये सारे बांध जो इंपॉर्टेंट बांध है किस नदी पर है ये पता होने चाहिए। उसके बाद आपको पढ़ना है क्या, टाइम जोन। टाइम जोन का मतलब IST, GMT दोनों में डिफरेंस कितना है, IST कहाँ से गुजरती है, और सारी चीजें जैसे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की क्या वैल्यू है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की क्या है, इसको हिंदी में कर्क रेखा और मकर रेखा बोलते हैं, वो सब कहाँ से पास होती हैं, ये सब आपको पढ़ना है इसमें। अगला है रिवोल्यूशन। रिवोल्यूशन यानी कि हरित क्रांति किसने करी, कहाँ, किससे संबंधित है। श्वेत क्रांति जैसे दूध से संबंधित है तो इसका कौन जनक है, किसने खोज की इसकी। और पीत क्रांति यानी कि येलो रिवोल्यूशन के संबंधित है। ये सारी चीजें आपको ज्योग्राफी में पढ़नी है। ये जो टॉपिक बता रही हूँ ना, ये प्रीवियस ईयर में आ चुकी है इसलिए बता रही हूँ। इनको तो अपने आप उठाओ बुक, ज्योग्राफी कोई भी इंपॉर्टेंट डैम्स पढ़ डालो, इंपॉर्टेंट ये पढ़ डालो, ठीक है। आगे देखो मैथ्स की बात करें तो मैथ्स जो प्योरली है वो तो 5 नंबर का, वो तो खाली प्रैक्टिस सेट पे ही डिपेंड करेगा, क्योंकि बाकी जो चीज़ें हैं वो मैं आपको छोटी छोटी वीडियो में अपलोड कर दूंगी, दे दूंगी, आप उसको पढ़ लेना। बाकी प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, मैथ्स का प्रैक्टिस के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं है। और बहुत आसान सी मैथ्स आ रही, कोई टफ नहीं आ रही कि आप ना कर पाओ। 20 नंबर सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो किसके हैं, DI के, यानी कि ग्राफ और टेबल के 10-10 अंक आ रहे हैं। तो वहां पे आपको समझना बहुत जरूरी है। मैंने डेली कहा है आपको डेली प्रैक्टिस करनी, इसीलिए बोल रही हूँ ये जो बुक है इस बुक को जरूर ले लो, ले लोगे तो बहुत बेहतर, बहुत फायदे में रहोगे। इसके डेली ग्राफ और टेबल करने लग जाओगे ना तो अपने आप आपको खुद में बहुत इंप्रूवमेंट दिखने लग जाएगा। आगे देख लो हिंदी की बात कर लें तो हिंदी में सबसे आज जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो संधि, वाक्यांश, विलोम और पर्यायवाची क्या आ रहे हैं। अगर इसके एक एक क्वेश्चन आ गया तो क्या हो गया, 4 नंबर तो आपके हो ही गए। तो जनरली आप देखोगे तो क्वेश्चन इसी में से आपके आ जा रहे हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक्स बहुत अच्छे से पढ़ लेना। मैंने PDF में भी आपको संधि वगैरह दे दी है, जो 2-3 और टॉपिक बचे हैं वो भी आपको जल्दी ही दे दूंगी।
10 नंबर का क्या आता है आपका, अपठित गद्यांश भी आता है। मैंने बार बार कहा है ये दोनों चीजों की, DI की, अपठित गद्यांश की, किसी भी प्रैक्टिस सेट से कहीं से भी, लेकिन डेली प्रैक्टिस करो, ये 30 नंबर बहुत सॉलिड नंबर होते हैं, ठीक है। यहाँ देखो इंग्लिश में क्या आता है, इंग्लिश के 5 अंकों में हमेशा पैटर्न बन गया है। एक आपसे पैसेज दिया जाएगा, पैसेज के बाद उससे संबंधित 2 क्वेश्चन, फिर 3 नंबर क्या आएगा, 1 नंबर का एंटोनिम यानी कि विलोम, 1 नंबर का सिनोनिम यानी कि उसका पर्यायवाची समानार्थी, और 1 नंबर का आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। टोटल कितने हो गए, 5 अंक हो गए। तो ये पूरे 5 अंक इंग्लिश में समझ में आए कहाँ से आते हैं ना। 2 नंबर का पैसेज और एक एक नंबर का एंटोनिम सिनोनिम और 1 नंबर का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। आगे देख लो रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग में क्या है, calendar, blood relation, coding decoding और ऑड इवन, यानी कि एक आपका कैलेंडर का प्रश्न जरूर आ रहा है। ब्लड रिलेशन वाला यानी कि वो जो दिखा के कहते हैं कि ये पिक्चर में मेरी माता की ये ऐसी है तो बताओ इनका संबंध किससे है, वैसा क्वेश्चन आ सकता है। कोडिंग वाला कि आपको दिया होगा कोई भी लायन लायन अगर लिखा जा सकता है TGW में तो बताओ दूसरी चीज किसमें लिखी जा सकती है। ऑड वन आउट आपको फाइंड करना होगा, 2-3 वर्ड दिए होंगे उसमें से निकालना होगा, या फिर नंबर दिए होंगे आपको उसमें से अलग फाइंड करना होगा। तो ये पूरी चीजें आपकी मोटे तौर पर वो हैं जो पेट में लगातार 2-6 शिफ्टों में लगातार इनमें से क्वेश्चंस आ ही रहे हैं। तो जिसको अभी भी कंफ्यूजन है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और प्लीज जो मैं वीडियो पढ़ाई की अपलोड किया करो उसको जरूर देखा करो। हो सकता है थोड़ी सी बार बार कह रही हूँ क्वालिटी उतनी अच्छी ना हो, लेकिन बातों को सुनने की कोशिश करोगे तो ज़रूर अच्छी लगेंगी और बहुत मेहनत उसमें लगती है। आप अच्छे से देखोगे तो कंटेंट आपको अच्छा लगेगा और मुझे भी कंटेंट देने में मजा आएगी। बाकी देखो बार बार कह रही हूँ आपके लिए ही बहुत बड़ा रिस्क लेने जा रही हूँ, मैंने लोन वगैरह भी पूरा ले लिया है, तो आप ही के सपोर्ट की उसका रिक्वायरमेंट है मुझे कि अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करो, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करो चैनल को, और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, देखा करो। उसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं, इंपॉर्टेंट डेटा होते हैं कि मैं लगातार पेट का बताया मैंने कि 2 बार से 99 परसेंटाइल आ रहे हैं, उसी पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको चीज़ें पढ़ा रही हूँ। तो प्लीज़ चीज़ों को पसंद किया करो, और जो भी कोई क्वेरी है कुछ भी है तो कमेंट सेक्शन है, आप वहाँ पूछ सकते हो। टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाओ, टेलीग्राम पे कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है तो पहले टेलीग्राम पे ही बता देती हूँ मैं, तो इसीलिए टेलीग्राम से भी ज़रूर जुड़ जाओ, ठीक है। कोई और डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना, वीडियो कैसी लगी ये भी बताना, कोई भी क्वेरी हो बार बार कहती हूँ कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, फ्री हो एकदम पूछने के लिए। और प्लीज़ वीडियो को ज़रूर सपोर्ट किया करो, जो मैं पढ़ाई के लिए डालती हूँ वो ज़रूर देखा करो। प्रैक्टिस सेट 24 सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगे आपके, 24 सितंबर से क्या शेड्यूल रहेगा वो सब मैं आपको बता दूंगी। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बहुत अच्छे से तैयारी करते रहो। जिसको PDF चाहिए वो नंबर लिखा हुआ है, आप वहां पे मैसेज कर सकते हो। धन्यवाद।